नमस्कार, मैं हूँ अतुल सिंघल। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम स्वयंसेवक में। साथियों, आजकल लॉकडाउन चल रहा है, सभी स्कूल कॉलेज बंद हैं। लगातार सरकार की तरफ से रोज़ रोज़ नए नए दिशा निर्देश आते हैं। क्लासेस कब से लगेंगी, कब से एग्ज़ाम होंगे, कैसे अगले सत्र में दाखिला मिलेगा, कुछ भी साफ नहीं है स्थिति। हमारे साथ चर्चा के लिए हैं निधि त्रिपाठी, जो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की राष्ट्रीय महामंत्री हैं। निधि जी, किस तरीके से तैयारियां आप लोगों ने की हैं बच्चों को दिशा निर्देश देने के लिए, उनको गाइड करने के लिए?
जी। जी। देखिए, एक छात्र संगठन होने के नाते अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने जब लॉकडाउन स्टार्ट हुआ, डे वन से ही छात्रों की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए हमने छात्रों से बातचीत करनी शुरू की। अलग अलग स्थानों पर रेमेडियल क्लासेस चलाना हो या फिर जैसे कि अभी ध्यान में है कि अलग अलग विश्वविद्यालय की, केंद्रीय विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षाएँ भी कंडक्ट की जाएंगी, तो उनको ध्यान में रखते हुए केंद्रीय विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षाओं के लिए ऑनलाइन क्लासेस विद्यार्थी परिषद के माध्यम से निरंतर चलाई जा रही है अभी भी, ताकि छात्र जो हों, दूसरा छात्रों की मदद के लिए हेल्पलाइन नंबर भी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के माध्यम से जारी किया गया है।
हेल्पलाइन नंबर में क्या करते हैं, क्या नंबर है ये?
जी, हेल्पलाइन नंबर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के अलग अलग राज्यों के, मतलब जो विद्यार्थी परिषद की दृष्टि से जो हमारे प्रांत हैं, उन प्रांतों के अनुसार हमने कार्यकर्ताओं के लगभग 10 नंबर, 15 नंबर, ऐसे ऐसे नंबर हमने सर्कुलेट किए। एक राष्ट्रीय स्तर पर भी नंबर हमने सर्कुलेट किए। उन नंबर्स पर जो भी ऐसे छात्र हैं जिनको किसी भी प्रकार की समस्या है, ऐसे छात्र विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं को उन नंबर पर फ़ोन करते हैं, उनसे बातचीत करते हैं और उन्हें जिस भी प्रकार की मदद चाहिए होती है विद्यार्थी परिषद उनकी मदद करता है।
लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है, जो देश भर के छात्र हैं वो इस बात को लेकर कन्फ्यूज़न में हैं कि अगला सत्र कब शुरू होगा, कैसे एग्ज़ाम होंगे। जैसे आपने ऑनलाइन क्लासेस की बात की, बहुत सारे विश्वविद्यालय हैं, कोई ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं, कोई नहीं ले पा रहे क्योंकि वो उसके लिए तैयार नहीं है, और छात्र भी ऐसे में तैयार नहीं है कि कैसे गूगल को इस्तेमाल किया जाए, कैसे ऑनलाइन जाया जाए, तो उसके लिए क्या रेमेडी देखते हैं आप?
देखिए, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने अभी 11 और 12 मई को पूरे देश भर में फ़ोन कॉल के माध्यम से एक संपर्क अभियान चलाया था। व्यापक संपर्क अभियान के अंतर्गत हमने आठ लाख अड़सठ हज़ार लोगों को कॉल की, जिसमें छात्र ही थे, सारे विद्यार्थी थे अलग अलग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के। पूरे देश भर के उन विद्यार्थियों से बात करते हुए हमने उनसे सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक मुद्दों पर बात की। जो शिक्षा जगत से संबंधित उनकी समस्याएं थी उनके विषय में उन्होंने हमें अवगत कराया और उनको ध्यान में रखते हुए ही हमने पूर्व में भी उनसे बात करने के पूर्व में भी हमने एमएचआरडी को ज्ञापन सौंपा था, माननीय प्रधानमंत्री जी को एक ज्ञापन सौंपा था और अभी उनसे चर्चा करने के पश्चात जो बिंदु निकल करके सामने आए हैं उनको भी उन, उनको लेकर के हमने उन विषयों को एड्रेस किया है। और अभी जी
ये बिंदु कौन से हैं, क्या शिकायतें ज़्यादातर छात्र छात्राओं की देखने को मिली?
देखिए, एक तो जो विषय है कि संदेह की स्थिति वास्तव में छात्रों के मध्य में है अभी कि किस प्रकार से वो क्या परीक्षाएँ उनकी कब होंगी, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या फिर फाइनल ईयर के छात्रों का क्या होगा। कुछ स्थानों पर हमने देखा कि एक मास प्रमोशन की भी बात सामने आ रही थी, जिसमें विद्यार्थी परिषद ने क्लियर स्टैंड लिया है अपना कि किसी भी छात्र के भविष्य के लिए मास प्रमोशन दिक्कत करता है, कहीं ना कहीं उनके जॉब में भी दिक्कत करता है। तो उसको ध्यान में रखते हुए विद्यार्थी परिषद ने परीक्षा के अलग अलग मेथड्स को अपनाने के लिए अलग अलग एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स से अपील की है कि वाइस चांसलर्स अलग अलग माध्यम से, एग्जाम्पल के लिए कैरी ओवर की भी हम बात कर सकते हैं कि इस सेमेस्टर के कोर्स को आप अगले सेमेस्टर में रिपीट कर सकते हैं। ऑनलाइन ऑनलाइन एग्जाम में आपका ओपन बुक एग्जाम भी हो सकता है। उसके अलावा में आप अलग अलग माध्यम से, जैसे फॉर एग्जांपल कि इग्नू जैसे संस्थानों में, जैसे कि दूरस्थ शैक्षणिक संस्थानों में हमने कुछ नोट्स भेजे, पाँच क्वेश्चन भेजे और एक समय सीमा बांधी और उस पर उनका रिप्लाई हमें मिल गया, तो एक ये भी माध्यम हो सकता है। तो इस प्रकार से एग्जाम के अलग अलग मेथड्स को लेकर के बात विद्यार्थी परिषद ने की है, ताकि अलग अलग माध्यमों को अपना करके छात्रों की परीक्षा।
लेकिन जो सबसे बड़ा जो संदेह की स्थिति है वो जो फाइनल ईयर के छात्र हैं, खासतौर से प्रोफेशनल कोर्सेज के अंदर हैं, जिनको आगे नौकरी ज्वाइन करनी है या जिनका कोर्स पूरा होना है, वो क्या करें ऐसे में?
देखिए, ऐसे छात्रों के लिए भी विद्यार्थी परिषद ने क्लियर कहा है कि जैसे कि यूजीसी की जो एकेडमिक कैलेंडर यूजीसी ने जो नया जारी किया, उसके तहत उन्होंने कहा कि फाइनल ईयर के जो छात्र हैं वो जुलाई माह की उन, उनकी जो परीक्षाएँ हैं वो जुलाई माह की एक जुलाई से लेकर के पंद्रह जुलाई तक संपन्न कराई जाएं। उसके दौरान में, क्योंकि ये पैंडमिक सिचुएशन है, महामारी है, हर जगह पर है, तो अगर हम प्रोफेशनल कोर्सेज की बात करें, लोगों का कैंपस सिलेक्शन होता है, तो उसमें भी हम देखें तो लगभग छः महीने का टाइम वो कंपनीज भी आपकी डिग्री सबमिट करने का आपको देती हैं। तो उस दौरान में भी एक ऐसी सिचुएशन को देखते हुए, ये कोई सामान्य परिस्थिति तो है नहीं, एक विशेष परिस्थिति, और विशेष परिस्थिति में अकादमिक संस्थाएं जो हैं वो भी एक विशेष परिस्थिति के अनुसार काम करते हुए जल्द से जल्द छात्राओं का छात्रों का जो एग्जाम की बात हम कर रहे हैं वो एक जुलाई से पंद्रह जुलाई के बीच में या जैसा संस्थान को उचित लगे उस समय सीमा के अनुसार वो करा सकते हैं। हमने ये भी दिया है कि जैसे ग्रीन जोन है, आज जोन हमने डिवाइड किए हैं केंद्र सरकार के माध्यम से, जोन के अनुसार भी काम किया जा सकता है। जहां पर ग्रीन जोन है वहां पर आप ग्रीन जोन के अनुसार आप वहां के एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को खोल करके आप धीरे धीरे परीक्षाएं संपन्न करवा सकते हैं। उचित शारीरिक दूरी को बना करके रखते हुए हम परीक्षा के माध्यमों पर अलग अलग परीक्षा के विकल्पों की तरफ बढ़ते हुए परीक्षा संपन्न करा सकते हैं।
फीस का कोई मामला भी सामने आया आपके कि कुछ संस्थान फीस भी मांग रहे होंगे और हालांकि सरकार ने कहा है कि भी फीस ना ली जाए?
जी बिल्कुल, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने क्लियर मांग की है समस्त अकादमिक संस्थाओं से कि अभी ऐसी सिचुएशन में ऑलरेडी पेरेंट्स और स्टूडेंट्स दोनों ही एक मानसिक दबाव की परिस्थिति में है और ऐसे समय में फीस बढ़ाना उनकी मानसिक तनाव को और अधिक बढ़ावा देने वाला है। इस कारण से हमने सभी शैक्षणिक संस्थानों से अपील की है कि किसी भी शैक्षणिक संस्थान की फीस कतई ना बढ़ाई जाए, ताकि छात्रों को आने वाले समय में भी पढ़ाई में उनको ठीक तरीके से अपनी पढ़ाई कर सके। मैं एक इसमें पॉइंट और ऐड करना चाहूँगी कि हमने यह भी मांग की है कि अलग, जैसे कि जब ये मार्च से लॉकडाउन शुरू हुआ तो लॉकडाउन शुरू होने के बाद में छात्र घर चला गया, तो ना वो हॉस्टल में रह रहा है, हॉस्टल में ना रहने के कारण वो अपने अकादमिक संस्थान के ना बिजली का इस्तेमाल कर रहा है, ना पानी का उपयोग कर रहा है, ना ही किसी भी प्रकार की यूनिवर्सिटी की फैसिलिटीज़ का उपयोग कर रहा है। तो हमने यह भी कहा है कि जब छात्र उपयोग नहीं कर रहा है तो ऐसे समय में अगले सत्र की फ़ीस के बारे में, शुल्क के बारे में प्रशासन को विचार करना चाहिए कि जब पिछले सत्र का प्रयोग नहीं किया है छात्र ने तो अगले सत्र में उनको किस प्रकार से फ़ीस लेनी जी, उसको लाभ मिलनी चाहिए।
उसको लाभ मिलना चाहिए, इसका छूट मिलनी चाहिए।
साथ में हमने एक पॉइंट ये भी ऐड किया, जैसे कि ये भी बात उठ रही थी कुछ लोगों के माध्यम से कि जो छात्र बाहर किराए का मकान लेकर के रह रहे हैं तो उन छात्र, उन लोगों का पूरे तरीके से किराए का मकान मकान का जो किराया है वो माफ़ कर दिया जाए। वो भी हमने अपील की है कि जहाँ एक तरफ छात्र की हम बात कर रहे हैं तो वहीं ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके घर का खर्चा ही शायद किराए से चलता है, तो हम उनको अवॉइड नहीं कर सकते हैं।
जी जी बिल्कुल
तो उनको ध्यान में रखते हुए एक मध्यम मार्ग निकालना चाहिए जिससे छात्र का भी नुकसान ना हो और मकान मालिक का भी नुकसान।
बिल्कुल। प्रधानमंत्री जी को जो आप ज्ञापन दे रहे हैं उसके अंदर आपने क्या मांग की है?
देखिए, हमने एक तो जो जैसे कि अभी जो एग्ज़ाम को लेकर के एक अलग प्रकार की परिस्थितियाँ हैं उनके बारे में हमने बात की है। कैंपस सिलेक्शन के जैसे होते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा कैंपस सिलेक्शन के लिए किस तरीके से प्लेसमेंट सेल्स एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में डेवलप की जाएँ उसके बारे में बात की है हमने। क्लस्टर जो पद्धति है, क्लस्टर पद्धति को ज़्यादा से ज़्यादा अपनाने की बात की है हमने। जोन वाइज एग्जाम्स हो, जोन वाइज एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स खोले, हमने उसकी बात की है। फेज़ वाइज चीज़ें होनी चाहिए, जैसे हमने क्लस्टर की बात की तो एक हम इस दिशा में भी हम बात कर रहे हैं कि जैसे कि मुंबई आदि में हम देखें, मुंबई में या दिल्ली में हो तो शिफ्ट वाइज क्लासेस चलती हैं, तो उसी शिफ्ट वाइज हम परीक्षा ले सकते हैं कि एक दिन में हमने तीन शिफ्ट बना दी और अलग अलग जो वर्ष के लोग हैं, जो अकादमिक उसमें कोर्स के जो लोग हैं उनका अलग अलग समय पर हमने शिफ्ट में परीक्षाएं कराई। तो ऐसे कुछ मेजर पॉइंट्स हैं जिनको लेकर के हम
जिससे जिससे जल्दी काम हो सके सबका।
जी जल्दी काम हो सके और जो शारीरिक दूरी एक बनाने का कोविड नाइन्टीन के दौरान जो शारीरिक दूरी एक बहुत बड़ा माध्यम है जिससे कोविड नहीं फैलता है, तो उसको ध्यान में रखते हुए हम उसमें भी मदद कर सकते हैं।
उन उन नियमों का भी पालन हो सके। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की तरफ से आप छात्रों को क्या आश्वासन देना चाहेंगी या क्या अपील करना चाहेंगी?
देखिए, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद हमेशा से ही छात्रों के हितों के लिए कार्य करता रहा है और हम समस्त छात्र समुदाय को यह आश्वासन आश्वस्त करते हैं कि जब तक विद्यार्थी परिषद है आपकी किसी भी प्रकार की समस्या को हम समस्या नहीं रहने देंगे। हर प्रकार की समस्या का समाधान विद्यार्थी परिषद करेगा। आपकी अकादमिक गतिविधियां किसी भी प्रकार से बाधित नहीं होंगी और सुचारू रूप से चलती रहेंगी, यह विद्यार्थी परिषद आपको आश्वस्त करता है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। निधि त्रिपाठी जो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की महामंत्री हैं, उन्होंने कहा कि किसी भी प्रकार से बच्चों की पढ़ाई लिखाई में बाधा उत्पन्न नहीं होने दी जाएगी और जो जो उनकी समस्याएं हैं उनको लेकर प्रधानमंत्री जी को एक ज्ञापन दिया जा रहा है और उम्मीद है कि प्रधानमंत्री जी उस पर गौर करने के बाद तुरंत कदम भी उठाएंगे। कैमरा पर्सन वीरेंद्र मिश्रा के साथ अतुल सिंघल, दिल्ली।